Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। अगर आप उत्तर प्रदेश पुलिस में भर्ती होना चाहते हैं और आप एक शादीशुदा युवक हैं तो आपकी शादी आपकी पुलिस भर्ती में बाधा बन सकती है। तो आवेदन फॉर्म भरने से पहले ज़रूरी नियम जान लें, नहीं तो बाद में आपको पछताना पड़ेगा। जी हाँ साथियों, जैसा कि आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश पुलिस की भर्ती शुरू हो चुकी है, यानी कि इसके आवेदन फॉर्म शुरू हो चुके हैं। तो अगर आप एक शादीशुदा युवक हैं और पुलिस में भर्ती होना चाहते हैं तो शादीशुदा युवकों के लिए क्या नियम जारी हुआ है उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती में, हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा और अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश पुलिस में पुलिस कांस्टेबल की भर्ती निकली है। यहाँ कुल साठ हज़ार दो सौ चवालीस पदों पर नियुक्ति होनी है। इन भर्तियों के लिए पुरुष और महिला दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए कुछ शर्तें भी तय की हैं। ये नियम पुरुष और महिला दोनों के लिए निर्धारित किए गए हैं। तो पुलिस कांस्टेबल भर्ती के लिए अप्लाई करने से पहले ये बातें आपके लिए जानना ज़रूरी है, वरना सिलेक्शन होने के बाद आपकी नियुक्ति निरस्त हो जाएगी। यानी कि जो नियम है पुरुष अभ्यर्थी और महिला अभ्यर्थियों के लिए, वह जानना ज़रूरी है, नहीं तो आपकी नियुक्ति निरस्त हो जाएगी। मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के अनुसार शादी को लेकर कुछ शर्तें हैं। UP police constable भर्ती के लिए Uttar Pradesh police recruitment and promotion board की ओर से जारी नोटिफिकेशन में कई बातों का जिक्र किया गया है, जिसमें इन शर्तों को भी बताया गया है कि वैवाहिक स्थिति के कॉलम में कहा गया है कि UP police constable के लिए ऐसे पुरुष अभ्यर्थी पात्र नहीं होंगे जिनकी एक से अधिक पत्नियां जीवित है। यानी कि अगर आपने एक से अधिक शादी की है और आपकी एक से अधिक पत्नियां जीवित हैं तो ऐसे पुरुष अभ्यर्थी पात्र नहीं होंगे भर्ती के। साथ ही ऐसी महिला अभ्यर्थी भी आवेदन के योग्य नहीं मानी जाएगी जिसने ऐसे पुरुष से विवाह किया है जिसकी पूर्व में पत्नी जीवित हो। हालांकि इस नोटिफिकेशन में यह भी कहा गया है कि विशेष परिस्थितियों में सरकार किसी व्यक्ति को इस नियम में परिवर्तन में छूट दे सकती है, वो भी तब यदि उसका कोई समाधान हो जाए। ऐसा करने पर का आ, कोई विशेष कारण है। UP police bharti notification, अगर कोई दोषी पाया गया तो नोटिफिकेशन के अनुसार अगर कोई अभ्यर्थी द्विविवाह यानी कि डबल विवाह या बहुविवाह करने का दोषी पाया जाता है तो उसके विरुद्ध विविधक कार्रवाई की जा सकती है। भर्ती प्रक्रिया किसी भी स्तर पर उसका चयन निरस्त किया जा सकता है। इसके अलावा ऐसे अन्य किसी भर्ती प्रक्रिया से बैन डेबार किया जा सकता है। तो साथियों, और किसकी नियुक्ति नहीं हो सकती है। UP police constable bharti में ऐसे किसी अभ्यर्थी को सेवा में किसी पद पर तब तक नियुक्त नहीं किया जाएगा जब तक वह मानसिक और शारीरिक दृष्टि से उसका स्वास्थ्य अच्छा न हो और वह किसी ऐसे शारीरिक दोष से मुक्त न हो जिससे उसे अपने कर्तव्यों का दक्षतापूर्वक पालन करने में बाधा पड़ने की संभावना हो। उत्तर प्रदेश पुलिस आरक्षी व मुख्य आरक्षी सेवा नियमावली 2015 के नियम छः के अनुसार शारीरिक रूप से विकलांग व्यक्ति पुलिस सेवाओं के लिए अर्ह नहीं होंगे। यानी कि जो शारीरिक विकलांग होंगे वह भी पुलिस भर्ती के लिए योग्य नहीं होंगे। और जिन पुरुषों का विवाह हुआ है और एक से अधिक उनकी पत्नी जीवित है तो ऐसे पुरुष भी पुलिस भर्ती के योग्य नहीं होंगे और ऐसी महिला भी पुलिस भर्ती के लिए योग्य नहीं होगी जिसने किसी पुरुष से विवाह किया है और उसकी जो पहली पत्नी है वह भी जीवित है। तो ये कुछ नियम शादीशुदा लोगों के लिए जारी किए गए हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक शेयर comment जरूर करिएगा और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा।